आज मैं आप सबके साथ में शेयर करने जा रही हूँ super tasty, super healthy Gujarat की famous methi ka thepla. आप इसे मेथी का पराठा भी बोल सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं और काफ़ी इजी तरीके से ये बन भी जाते हैं। आप इसे सफ़र वगैरह में भी बना करके ले जा सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में भी बना करके दे दे सकते हैं। सुबह की भाग दौड़ में आप इसे झटपट से बना भी सकते हैं, काफ़ी हेल्दी नाश्ता होता है दोस्तों। हेलो दोस्तों, मैं हूं Mamta, evergreen foods with Mamta में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करती हूं। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 400 ग्राम के लगभग हरी मेथी ली है और इसे मैंने इसकी पत्तियाँ जो है वो निकाल लिया है अच्छे से और इसे साफ से धो लेंगे और एक टोकरी में जो है इसे धो करके रख देंगे जिससे इसका सारा पानी जो है वो निकल जाए। पानी अच्छे से निकल जाना चाहिए जिससे हमारे पराठे जो है वो अच्छे से बन जाएँ, हमें डो बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आए। यहाँ पर मैंने इसे बहुत ही बारीक तरीके से काट लिया है। अच्छे से इसे काट जो है काट लेना है, काफ़ी बारीक एकदम। बहुत ही हेल्दी पराठे बनते हैं दोस्तों इसके। यहाँ पर मैं स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब और दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर चीनी ली है। इसके जगह पर आप गुड़ भी डाल सकते हैं, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आधा छोटी चम्मच के करीब मैं यहाँ पर गरम मसाला यूज़ कर रही हूँ, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, दो छोटी चम्मच के करीब सफ़ेद तेल डाल रही हूँ, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। एक छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर लिया है और आधी छोटी चम्मच के करीब यहाँ पर मैंने अजवाइन लिया है। इसे हाथों से क्रश करके डालते हैं, बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर आता है। दो छोटी चम्मच के करीब मैं यहाँ पर ऑयल ले रही हूँ, रिफाइंड तेल यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ और साथ में इसके मैं तीन से चार छोटी चम्मच के करीब दही यूज़ कर रही हूँ। आप इसके जगह पर जो है नींबू का रस भी यूज कर सकते हैं या फिर इमली का जो रस होता है, पानी होता है, उसे भी आप निकाल करके इसमें यूज कर सकते हैं। अब इन सबको हम एक बार हाथों से मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स यहाँ पर हो गए हैं अच्छे से। अब इसमें हम क्या करेंगे कि एक एक इंच के करीब मैंने यहाँ पर अदरक का टुकड़ा लिया है, चार से पाँच हरी मिर्च ली है और बहुत ही थोड़ा सा जो है धनिया लिया है। बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आता है धनिया का। इस पराठे के अंदर में थोड़ा सा लहसुन डाल लेंगे और इन सबका एक पेस्ट बना लेंगे। इस पेस्ट को हम इसके अंदर डाल देंगे, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और काफ़ी हेल्दी हो जाता है ये बनने के बाद में। देखिए इस तरीके से इसमें हम डाल देंगे और दो कप दो कप के करीब जो है यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा लिया है। थोड़ा सा आटा पहले से ही गिर गया था जो है प्लेट में। अब इसे हम क्या करेंगे, इसे मिक्स कर लेंगे। एक से दो चम्मच के करीब आप यहाँ पर जो है बेसन भी यूज कर सकते हैं, मैंने नहीं यूज़ किया हुआ है आज। अब इन सब का हम एक बढ़िया सा डो तैयार करेंगे। पहले हम इसे मिक्स कर लेंगे साथ में, फिर थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करते जाएंगे। जब हमें जितनी ज़रूरत पड़ेगी उतना ही पानी हमें यहाँ पर ऐड करना है, क्योंकि अगर ज़रूरत से ज़्यादा यहाँ पर पानी आप डाल देंगे तो ये काफ़ी जो है डो आपका गीला हो जाएगा और आपको पराठे बनाने में काफ़ी प्रॉब्लम आएगी।
यहाँ पर हमें अच्छे से इसे अब जो है डो बना लेना है। देखिए हमारा डो यहाँ पर बन गया है और इसे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हम इसे और जो है मसल लेते हैं अच्छे से। काफ़ी सॉफ्ट डो है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं बनाना है। एक चम्मच यहाँ पर मैं तेल लगा दे रही हूँ, जिससे हमारा जो आटा है वो थोड़ा सा जो है और सॉफ्ट लगे और थोड़ा सा चिकनापन इसके अंदर आ जाए। अब इसके छोटे-छोटे जो है हम पेड़े बना लेने हैं इस तरीके से और काफ़ी पतला इसे हमें हमें बेलना है, क्योंकि जो मेथी के थेपले होते हैं वो काफ़ी पतले होते हैं। आप जितना पतला इसे बेल सकते हैं उतना पतला आप इसे बेल करके बनाइएगा, काफ़ी टेस्टी लगते हैं पतले पराठे खाने में। और अगर आप यहाँ पर तेल लगा करके बेल सक बेलना अगर आपको पसंद है तो आप यहाँ पर ऑयल लगा करके भी इसे बेल सकते हैं, उससे भी काफ़ी ईज़िली ये जो है बन जाता है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा आटा डाल रही हूँ और देखिए कितना पतला मैंने इसे बेला हुआ है। बस इसी तरीके से आपको पतला पतला बना करके जो है आप इसे बनाते जाइए और इसे सेकते जाइए। काफ़ी इजी रेसिपी है दोस्तों और काफ़ी हेल्दी है। अगर आप इस आटे को ज़्यादा देर तक जो है रेस्ट पे छोड़ देंगे या फिर आप सारे जो है पराठे जो है बेलते जाएंगे फिर बाद में सेकेंगे तो आपको शायद थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है इसे सेकने में, क्योंकि ये आटा जो है बहुत ही जल्दी सॉफ्ट होने लगता है, काफ़ी जल्दी जो है ये गीला होने लगता है। इसीलिए हमें इसे फटाफट से बेलते जाना है और तुरंत ही इसे सेकते भी जाना है। इससे आपका काम भी जल्दी हो जाएगा और जल्दी से पराठे हमारे बन करके रेडी भी हो जाएंगे। काफ़ी healthy paratha होता है ये खाने में दोस्तों। आप इसे चाय के साथ में भी खा सकते हैं, चटनी वगैरह के साथ में भी खा सकते हैं, काफ़ी टेस्टी लगते हैं ये खाने में। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.